नमस्कार दोस्तों, Anuradha kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेके आया हूँ ऐसा रेसिपी सिर्फ दूध और चीनी से बना के तैयार कर सकते हैं और ये सभी का फेवरेट हो। तो अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसके लिए लिया है मैंने दो लीटर दूध। दूध नॉर्मली है जो हम डेली यूज करते हैं, फुल फैट दूध नहीं है ये। तो मैंने दो लीटर दूध ये रखा था फ्रिज में। अब इसका आधा लीटर दूध निकाल लेंगे एक बर्तन में। वो rasmalai के लिए रबड़ी तैयार करेंगे और बाकी का डेढ़ लीटर दूध, तो देखिए आधा लीटर मैंने अलग कर लिया है। अब इसमें जो बचा है इसको उबाल लेते हैं। तो इसको उबाल आने देंगे जब तक ये अच्छे से उबल ना जाए। तो दूध अच्छे से उबल गया है। को फाड़ के छेना तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए लिया है मैंने है एक चम्मच विनेगर और उसमें मैं आधा कप पानी ऐड कर, अब उसको एक बार में बीच में ही नहीं डालना, चारों तरफ फैलाते हुए, जैसे मैं चम्मच से बता रही हूँ आपको वीडियो में। तो देख सकते हैं बिल्कुल फट गया है दूध। अब इसको दिखाती हूँ आपको, तो बिल्कुल भी नहीं रहा है, बिल्कुल अलग छेना बन गया है और इसका पानी अलग हो गया है। अब इसे एक कॉटन के कपड़े में छान लेंगे। तो इसके लिए लिया है मैंने एक बड़े से भगोना, उसमें मैं एक ये लिया है कॉटन का दुपट्टा। तो आपके पास कोई भी कॉटन का कपड़ा हो उसको इस तरह आप बांध लें। तो मेरा बड़ा है इसलिए मैंने बांध लिया है इस भगोने में, अब इस ताकि गिरे ना। और मैं अब इस दूध को इसमें पलट दिया है। तो देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट छेना तैयार हो गया है। अब इसे एक फ्रेश वाटर से वॉश कर लेंगे ताकि इसका जो भी स्मेल आएगा वो नहीं आएगा। और भी तो अब इसको हम ऐसे खोल के फिर इसको निचोड़ लेंगे पानी को। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स बिल्कुल परफेक्ट छेना तैयार हो गया है। अब इसे दबाते हुए जितना भी एक्स्ट्रा पानी है उसे निकाल लेंगे। तो जितना हम हाथ से दबा सकते हैं, या तो फिर आप उसे साइड में रख दें किसी वज़न वाले सामान से दबा के, तो एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा। और इधर लिया है मैंने रबड़ी बनाने के लिए कढ़ाई, उसमें मैं डाल रही हूँ दूध, जो मैंने आधा लीटर दूध रखा था। अब इसमें एक उबाल आने देंगे। तो इधर दूध में उबाल आ गया है। अब मैं इसमें एक कटोरी में एक चम्मच दूध निकाल लेती हूँ और इसमें डाल देती हूँ दस से बारह धागे केसर, ताकि इसमें ना तो मैं कोई कलर यूज कर रही हूँ ना कस्टर्ड पाउडर, सिर्फ दूध और चीनी से मिठाई तैयार कर रही हूँ। तो दे दूध को तब तक चलाना है जब तक कि ये फिफ्टी परसेंट जल ना जाए। जैसे हम रबड़ी के लिए दूध जला के तैयार करते हैं, रबड़ी बनाते हैं, उसी प्रोसेस में इसे भी जला के तैयार कर लेना है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स मेरा आधा दूध जल गया है। अब मैं इसमें डाल दिया केसर वाला दूध और उसको भी ताकि ये, ये थोड़ा येलो कलर हो जाए। rasmalai का जो रबड़ी तैयार होता है उसमें येलो कलर। अब इसमें ऐड कर देंगे चार चम्मच चीनी। तो मैंने नॉर्मली चम्मच जो डेली ना, नाश्ता के लिए यूज़ करते हैं तो वही चम्मच से मैं चार चम्मच चीनी डाल दिया इसमें। मीठा कम ज़्यादा आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो अब दूध को जलाना नहीं है, देख सकते हैं फिफ्टी परसेंट पक गया और अब इसे साइड में रखेंगे तो और गाढ़ा हो जाएगा, जैसे रबड़ी बनता है। तो अब इस स्टेज पे गैस को ऑफ़ कर देती हूँ और चलते तब तक मेरा छेना भी सेट हो गया और देख सकते हैं कि ये जा पानी भी सारा निकल गया है और इसे अब हाथ से मसल के जैसे हम रसगुल्ला बनाने के लिए यू तैयार करते हैं, उसी तरह इसे भी मसल के तैयार कर लेना है। मैंने छेने को एक बड़े से प्लेट में ले लिया। अब इसे हाथ से मसलते हुए इसका स्मूथ तब तक मसलना है जब तक कि ये चिकना ना हो जाए और इससे घी ना निकलने लगे। जैसे हम रसगुल्ला के लिए इसको मसलते हैं तो देख सकते हैं कितना सॉफ्ट और कितना चिकन और थाली से भी नहीं चिपक रहा है। तो परफेक्ट डोर बन के तैयार हो गया है। अब इसको मसलना नहीं है और ये बिल्कुल अपने गोल होने लगा है। तो इतना ध्यान रखें फ्रेंड्स। आप चाहे तो इस जगह milk powder या तो फिर पनीर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने छोटे छोटे रसगुल्ला का इसका से तो अभी छोटा छोटा दिख रहा है, लेकिन ये बड़े जैसे हम वाइट रसगुल्ला होता है, उतना बड़ा शेप्स में हो जाएगा। जैसे हम इसको चाशनी में उबालेंगे तो मैंने सारे बॉल बना के तैयार कर लिया है। तो एक डेढ़ लीटर दूध में मेरा तीस से पैंतीस रसगुल्ले बन के तैयार हो गया है। अब इसको उबालने के लिए लिया है मैंने एक बड़ा सा भगोना, उसमें मैं डाल रही हूँ एक कप चीनी और चार कप पानी। तो एक कप चीनी में चार कप पानी आप कोई भी मेजरिंग से सेट कर लें, जैसे एक कटोरी चीनी तो चार कटोरी पानी, जैसे हम वाइट रसगुल्ला के लिए बनाते हैं उसी प्रोसेस में ही। तो इसको उबलने देंगे तो चीनी मेल्ट हो गया है, मैंने गैस को ऑन कर दिया। अब इसे जब तक बिल्कुल उबाल ना आ जाए तो देख सकते हैं मेरा कितना उबल गया रहा है और बिल्कुल खौल रहा है। इसमें अब इसे बॉल को डालते जाएँगे तो सारे रसगुल्ले को इसमें खौलते हुए डाल देंगे और इसको ज हाई फ्लेम पे ही गैस को रखेंगे और इसको बॉयल करेंगे जब तक कि ये बड़े साइज़ में ना हो जाए। और मैं आपको दिखाती हूँ फ्रेंड्स तो इसको सारे रसगुल्ले को डाल दिया और अब वो इसको कवर कर देंगे। तो कवर करके इसको दस मिनट तक बॉयल करेंगे तो जब और बिल्कुल परफेक्ट बड़े बड़े साइज़ में रसगुल्ले बन के तैयार हो जाएगा। तो rasmalai बनाना बहुत ही आसान है। तो दिखाती हूँ मैं आपको कितना, तो देख सकते हैं पहले कितना छोटा था, अभी कितना बड़ा। तो मैं आपको एक रसगुल्ला लेके और दिखाती हूँ कितना स्पंज है। तो बहुत ही परफेक्ट रसगुल्ला बन के तैयार हो गया। आप जब भी चाहें इस मिठाई को बना सकते हैं। तो रसगुल्ला बन के तैयार हो गया। अब इसे साइड में रख देती हूँ और ले रख लेती हूँ जो रबड़ी बना के रखे थे और इसमें सारे रसगुल्ले को रस से निकाल के ऐसे चम्मच से तो जैसे मैं आपको वीडियो में बता रही हूँ वैसे ही रस वाला नहीं डालना है, रस से निकाल कर और इसको सिर्फ़ रबड़ी में डाल के दो मिनट तक कुक कर लेंगे ताकि ये ऐसे अच्छे से सारे रसगुल्ले में रबड़ी वाला दूध अब्जॉर्ब हो जाए और इसका ये सेम टेस्ट हो जाए। इसे मैं तो सारे रसगुल्ले को इसमें डाल दिया और अब इसे चल, एक बार चम्मच से चला देती हूँ तो साइड का मलाई निकालते हुए। तो देख सकते हैं rasmalai बन के तैयार हो गया सर्व के लिए तो इसे ठंडा होने के लिए रख दिया। अब इसे निकाल के दिखाती हूँ फ्रेंड्स, rasmalai बनाना बहुत ही आसान है। सिर्फ़ मैंने दो लीटर से पैंतीस rasmalai बना के तैयार कर लिया है, वो भी बिना milk powder का, बिना कस्टर्ड पाउडर का। और ना तो मैंने कोई food कलर यूज़ किया है, सिर्फ़ दूध और चीनी से बना के तैयार किया है। जिसको मिठाई बनाना नहीं भी आता वो भी अगर इस रेसिपी को एक बार आप देख लेगा तो वो भी इस मिठाई को बना के तैयार कर सकते हैं। आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स। अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें और फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएँ मेरी रेसिपी आपको कैसा लगा। मिलती हूँ नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Thank you for video watching. Bye bye.